हेलो फ्रेंड्स, मैं Amarjeet आप सभी को हमारे चैनल A SMART Help पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि PF account में नॉमिनी को कैसे ऐड कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं एक नॉमिनी ऐड करके आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा बताने वाला हूं कि नॉमिनी ऐड करने के बाद जो वेरीफाई प्रोसेस होता है उसको भी मैं इस वीडियो में कवर करूंगा कि आप उसको वेरीफाई कैसे करवाइएगा। अगर फ्रेंड्स अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और देखते हैं PF account में नॉमिनी ऐड करने का प्रोसेस। PF में नॉमिनी ऐड करने के लिए फ्रेंड्स आपको इस वेबसाइट पर आ जाना होगा, EPFO पर। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट यहाँ पर आ जाइएगा। UAN नंबर फ्रेंड्स जो आपको आप PF का नंबर होगा वही यहाँ पर डालना होगा, और जो आपको पासवर्ड मिला होगा या आपने पासवर्ड क्रिएट कर रखा होगा वो यहाँ पर डालकर और नीचे इस कैप्चा कोड को नीचे में डालकर और साइन इन पर क्लिक कर लेना है। साइन इन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखेगा। जैसे में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले ही अलर्ट में यहाँ पर दे दिया है। यहाँ पर आपको नॉमिनी ऐड करना ज़रूरी है। यहाँ पर देखिए फाइल नाम लिखा हुआ है, यहाँ पर कर सकते हैं। अगर मान लीजिए ये चीज़ आपसे किसी तरह कट गया है तो दोबारा आप कहाँ से जाकर कीजिएगा वो भी मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। इसे कट कीजिएगा तो यहाँ पर देखिए सारा प्रोफाइल आपका इस साइड में नज़र आएगा और ऊपर में आपका UAN नंबर और आपका नाम दिखेगा। यहाँ पर देखिए आपको नॉमिनी ऐड करने के लिए मैनेज पर आना होगा। मैनेज पर आने के बाद यहाँ पर देखिए ई नॉमिनेशन लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पर पूछेगा जिनका आप नॉमिनी में नाम दे रहे हैं वो आपके फैमिली से हैं या बाहर से हैं। अगर फैमिली में होंगे तो यस कीजिएगा, नहीं होंगे तो नो कीजिएगा। तो यहाँ पर फैमिली मेम्बर का ऐड करना है तो मैं यस पर क्लिक कर देता हूँ। यस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखेगा, जिसमें यहाँ पर देखिए जिनका आपको नॉमिनी में नाम देना होगा उनका आधार नंबर यहाँ पर डालना है, उनका नाम जो कि आधार कार्ड पर होगा, डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना है कि मेल का करना है या फीमेल का। यहाँ पर रिलेशन सेलेक्ट करना होगा, जिनका आप नॉमिनी में नाम दे रहे हैं वो आपके रिलेशन में क्या लगते हैं, कि उनके वाइफ का देना है, बेटा का देना है या जिनका भी देना होगा आप यहाँ पर सेलेक्ट कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर एड्रेस मांग रहा है तो जो भी आधार पर एड्रेस होगा नॉमिनी का वो यहाँ पर डाल दीजिएगा सारा डिटेल्स। उसके बाद बैंक डिटेल्स, बैंक डिटेल्स में भी आपको नॉमिनी का बैंक डिटेल्स देना है, जो भी बैंक डिटेल्स होगा यहाँ पर आप डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर फोटो मांग रहा है तो फोटो में फ्रेंड्स आपको नॉमिनी का ही फोटो अपलोड करना है। तो नॉमिनी का फोटो कुछ कैटेगरी यहाँ पर बांटा हुआ है तो इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको डिटेल्स दिख जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है जो भी फोटो होगा वो क्लीन होना चाहिए और उस फोटो का साइज यहाँ पर देख सकते हैं 3.5 सेंटीमीटर इंटू 4.5 सेंटीमीटर होना चाहिए। यहाँ पर जो लंबाई है वो 3.5 और जो चौड़ाई हो जाएगा फ्रेंड्स वो 4.7 सेंटीमीटर होना चाहिए और ये 80% तक इमेज क्लियर होना चाहिए, मतलब कि जो भी फोटो होगा उसका क्वालिटी थोड़ा अच्छा होना चाहिए और ये फोटो आपको 100 के बी के नीचे रखना होगा। और यहाँ पर इसमें बोल रहा है कि जो भी फोटो आप अपलोड कीजिएगा उसमें दोनों कान जो है वो विजुअल होना चाहिए, मतलब कि दिखाई देना चाहिए ताकि फोटो सही से वहाँ पर वेरीफाई हो सके। तो इस प्रकार से आपको फोटो साइज में ले आना है 3.5 सेंटीमीटर इंटू 4.5 सेंटीमीटर में और 100 के बी के नीचे। और उसके बाद आपको नीचे आकर सेव फैमिली डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर ये डिटेल्स फिल करके और सेव फैमिली डिटेल्स पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको फोटो अपलोड करने के बाद नीचे में प्रीव्यू का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद साइड में आपको आपका फोटो दिखा देगा। उसके नीचे अपलोड फोटोग्राफ लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ऊपर में कंफर्मेशन मांग रहा है आपसे, तो ओके कर देना है। और ओके करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि इमेज अपलोडेड सक्सेसफुली का एक पॉपअप आ गया है। यहाँ से आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारा डिटेल्स यहाँ पर आपको शो हो जाएगा। यहाँ पर आप सही से मिला लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए नीचे में मार्क करना है और मार्क करने के बाद आपको सेव फैमिली डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। सेव फैमिली डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए लिखा हुआ आ गया है फैमिली डिटेल्स सेव सक्सेसफुली। अब इसे आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए EPF nomination लिखा हुआ है। तो इसमें आपसे पूछ रहा है कि जो आप नॉमिनी यहाँ पर ऐड किए हैं उनको आप कितने परसेंट का शेयर देना चाहते हैं, मतलब कि आपका जो भी PF का पैसा है आपको कुछ हो जाने के बाद आप नॉमिनी में जिनका नाम दिए है उनको आप पूरा पैसा देना चाहते हैं या उसका आधा देना चाहते हैं। तो साइड में यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है परसेंटेज यहाँ पर दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए शेयर आपको लिखना होगा। तो यहाँ पर परमिशन तभी देगा जब यहाँ पर आप मार्क कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए सिलेक्ट लिखा हुआ है, आपको इस पर मार्क कर देना है। और मार्क करने के बाद यहाँ पर देखिए जो जीरो जीरो लिखा हुआ है यहाँ पर आपको हंड्रेड लिख देना है अगर पूरा पैसा देना है तो, अगर आधा पैसा देना है तो यहाँ पर पचास लिख देना है और सेव EPF nomination पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं EPF डिटेल्स सेव्ड सक्सेसफुली। यहाँ पर जो आपका शेयर था वो भी सेव हो गया है कि आपको उनको कितना शेयर देना है। अब यहाँ पर इसे ई साइन के थ्रू वेरीफाई करवाना होगा, तभी आपका ये नॉमिनेशन सक्सेसफुली ऐड होगा। क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स नॉमिनेशन जो है यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है। पहले वेरीफाइड करवाना होगा, वेरीफाइड करवाने के बाद ही ये सक्सेसफुली आपका ऐड हो पाएगा। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है व्यू, यहाँ व्यू पर क्लिक करके आप अपना डिटेल्स पूरा मिला सकते हैं। अगर कोई गलती है उस डिटेल्स में तो यहाँ से एडिट करके फिर से उसे करेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपने सही से फिल किया हुआ है तो ई साइन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा इसे वेरीफाई करवाने के लिए। यहाँ पर ई साइन पर आपको क्लिक करना है। ई साइन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको प्रोसेस का ऑप्शन दिखेगा, आपको प्रोसेस पर क्लिक कर देना है। प्रोसेस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए इंटर वर्चुअल आईडी मांग रहा है। तो यहाँ पर जिनके नाम से PF अकाउंट है उनका यहाँ पर वर्चुअल आईडी डालना है जो आधार पर होता है। अगर आपको वर्चुअल आईडी आधार पर नहीं दिखता है तो उसे निकालने के लिए यहाँ पर देखिए गेट वर्चुअल आईडी पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर पेज रीडायरेक्ट होगा आधार के वेबसाइट पर। थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आइएगा और आधार सर्विस के अंदर में यहाँ पर देखिए वर्चुअल आईडी जनरेटर लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपसे आधार नंबर मांग रहा है, तो यहाँ पर आधार नंबर डाल दीजिएगा और यहाँ पर कैप्चा, जो ये कैप्चा आपको दिख रहा है, ये कैप्चा कोड को यहाँ पर डालकर और सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पर ओटीपी जाएगा जिस नंबर पर आधार लिंक होगा। यहाँ पर ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए रिट्राइव लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए your virtual ID is sent your registered mobile number, जो आपका वर्चुअल आईडी था वो मोबाइल नंबर पर सेंड कर दिया गया है। और फ्रेंड्स जो मोबाइल नंबर पर वर्चुअल आईडी गया है उस वर्चुअल आईडी को यहाँ पर आपको डाल देना है। तो मैं यहाँ पर वर्चुअल आईडी डाल देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर मार्क करना है और उसके बाद वेरीफाई पर आपको क्लिक कर देना है। वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है हस्ताक्षर और नीचे में आपको मार्क करना है। इस पर मार्क कीजिएगा तो पेज रिलोड होगा। रिलोड होने के बाद यहाँ पर आप आधार नंबर और वर्चुअल आईडी भी डाल सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर गेट ओटीपी पर आपको क्लिक करना होगा और गेट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ओटीपी डालना होगा। यहाँ पर गेट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए ओटीपी डालने का ऑप्शन आ रहा है। आपके मोबाइल नंबर का लास्ट फोर डिजिट आपको यहाँ पर दिखा देगा और उसी नंबर पर यहाँ पर ओटीपी गया होगा। यहाँ पर ओटीपी डाल देना है। डालने के बाद इस पर मार्क कीजिएगा और मार्क करने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर पेज रिलोड लेगा, कुछ टाइम ले सकता है तो आप वेट कर लीजिएगा, पेज को रिफ्रेश नहीं करना है फ्रेंड। कुछ टाइम वेट करने के बाद यहाँ पर देखिए साइन भी यहाँ पर सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। यहाँ पर हम लोगों ने सारा प्रोसेस कंप्लीट कर दिया है जो कि नॉमिनी ऐड करने का प्रोसेस होता है। तो यहाँ पर हमारा नॉमिनी सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। आपको इसे देखने के लिए मैनेज पर आना है और ई नॉमिनेशन पर क्लिक कर देना है। ई नॉमिनेशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए नॉमिनेशन सक्सेसफुली स्टेटस में दिखाई दे रहा है इसका स्टेटस। तो यहाँ पर हमारा नॉमिनेशन जो था नॉमिनी का नाम सक्सेसफुली यहाँ पर हम लोगों का ऐड हो चुका है। नॉमिनी का डिटेल्स देखना होगा तो आपको इस पर क्लिक करना है। पीडीएफ डाउनलोड होगा, उस पीडीएफ में जो भी नॉमिनी का डिटेल्स होगा यहाँ पर शो हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को फॉलो करके आप अपने PF अकाउंट में या किसी के भी PF अकाउंट में नॉमिनी ऐड कर सकते हैं।
इस वीडियो में हम लोगों ने जाना फ्रेंड्स कि अगर आपको PF अकाउंट में नॉमिनी ऐड करना है तो उसे आप कैसे ऐड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियो का अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स। जय हिंद।